तिलंगाना के सिकंदरबाद में रूबी एलेक्ट्रिक स्कूटर नाम के शोरूम में आग लग गए जानकारी के मताविक बैटरी चार्जिंग यूरिट में आग से हाथसा हो गया शुरुवाती जानकारी के मताविक आग की वजह शौर्ट सर्किट को बताय जा रहा है और इस वजह से 6 लोगों की अब तक मौत हो गई है इलेक्ट्रिक स्कूटर के शोरूम में लगी आग बिल्डिंग के 2 फ्लोर में फैल गए और ये तस्वीरे इस वक्त आप देख सकते हैं आपकी टीवी स्क्रीन्स पर लगतार लोगों को निकालने का रेस्क्यू का काम यहाँ पर किया जा रहा है ये तस्वीरे इस वक्त बरायरास आप देख रहे है शोरूम के उपार एक लॉज है जिन लोगों की मौत हुई है वो इसी लॉज में रहते थे आग लगने की वज़े से अब तक 6 लोगों की मौत हो गई तकरीबन पांच लोग जखमी बताय जा रहे हैं जिनने अस्पताल पहुचाने का जो सिलसला है वो जारी है अम्बुलन्स की ये तस्वीरे बरायरास तब देख सकते हैं लोगों को यह से निकाल कर इस शोरूम से निकाल कर अस्पताल पहुचा आए जा रहा है और आपको इस खबर पर अपडेट दे दे साथ लोग अब तक किसमे लाग हो चुए के हैं साथ लोगों ने अपनी जान गवा दी है शोरूम की आग खौफ जदा कर देने वाली साथ लोग इस आग में जुलस चुके हैं तेलंगाना के सिकंदराबाद में हुबे इलेक्ट्रिक स्कूटर नाम के शोरूम में आग लगी जिसमें साथ लोगों की मौत हो गई तस्वीरे आप देख सकते हैं दूर से ही धुएं का हुबार उटता हुआ यहाँ पर नजर आ रहा है पुलिस और एम्बुलेंस पहुच चुकी है अमिर्जंसी सर्विसेज यहाँ पर पहुच चुकी हैं को बुजाने का काम भी जा रही है दूआ भी उठता हुआ और यहाँ लोगों को अस्पिताल पहुचाने का सिलसला मुसलसल जा रही है साथ लोग इसमें अब तक अपनी जान गवा चुके हैं कई और जखमी हैं जिन्हानल फानन में अस्पिताल पहुचाया जा रहा है आपको बता दे कि शोरूं के उपर एक लाज था जिसमें ये लोग रहते थे और आग लगने की वज़े से इन्हें एक्जिट का रास्ता नहीं मिला और ये लोग जुलस गए शुर्वाती जानकारी आप तक इस वक्त पहुचा रहा है आग की वज़े शोर्ट सर्केट बताई जा रही है और इसमें अब तक साथ लोगों की मौत हो गई है इलेक्ट्रिक स्कूटर के शोरूं में याग लगी दो फ्लोर में फैल गई है याग शोरूं के उपर एक लॉज है जिन में लोग रहते थे और उसी वज़े से उनकी मौत हुई साथ लोग अब तक दम तोड़ चुके हैं कई और जखमी हैं जिनने अस्पिताल पहुचाने का काम यहाँ पर किया जा रहा है पुलिस तैनाथ है एमर्जिंसी सर्विसेज यहाँ पर हैं एम्बुलेंस पहुच चुकी है मौके पर फार ब्रिगेट का अमला लगतार कोशशों में हैं कि जल्द जल्द आग पर पूरी तरहा से काबू पाए जा सके पूरे लाके में खौफ है देशित है क्योंकि इसका हुबार दूर तक न और धीरे धीरे यह आग दो फ्लोर्ज में फैल गई उपर लॉज में रहने वाले साथ लोग अब तक अपनी जान गवा चुके हैं वहीं कुछ और लोग जखमी हैं जिने इस्पताल पहुचाने का काम भी जा रही है एम्बुलेंस पहुच चुकी है मौके पर